हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का रिक्वेस्ट आया था कि आफ्टर पोर्टल DM की energy प्लीज़ बताइए मैम, क्योंकि हमको जानना है और आपकी जो भी बताते हो बहुत अच्छे से हमको रेजोनेट करता है काफ़ी लोगों को। तो आपके रिक्वेस्ट पे मैं ये फिर से वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के लिए कि मैम आफ्टर पोर्टल का क्या असर हुआ है आपके DM पे। तो डेफिनेटली आपको मैं बताना चाहूँगी डियर फ्रेंड्स कि अब बहुत अच्छी energy काफ़ी लोगों का पेन में भी है, ऑफ कोर्स वो पेन में है, but if you doing the this more things in your journey तो आपका जो भी चीज़ें हैं वो आपके अनुसार होंगी। तो चीज़ें समझने की कोशिश करो कि क्या करना है, ये भी बताऊंगी मैं आगे। और उसी के साथ में DM की energy क्या चल रही है। DM तो देखो तकलीफ़ में तो है ही, क्योंकि आ, उनके लाइफ में बहुत बड़ा चेंज या हमारे भी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज, जो फाइव फाइव का पोर्टल है चेंज को दर्शाता है, आपको पता है, बैलेंसिंग को दर्शाता है, आपको पता है, मर्क्यूरी को दर्शाता है, आपको पता है, बुद्धि से रिलेटेड चीज़ें होती है, बुद्धि कैसे काम करेंगे। अभी सब लॉजिकल माइंड चल रहा था, एकदम से अब चीज़ों को एकदम से चेंज होते हुए आप देखोगे। आपके लाइफ में ऐसे ऐसे चेंजेस आप भी देखोगे और वो भी देखेंगे। अब चीज़ यहाँ पे होती है कि आ, चीज़ कैसे चेंज होने वाली, किस प्रकार से, किस बेस पे चेंज होंगी, किस पे कैसे बेस पे, क्योंकि सबका तो सबका एक जैसा तो नहीं होगा, ऑफ कोर्स सबका एक जैसा तो नहीं होगा, आपको पता है, बट डेफिनेटली कुछ चीज़ें यहाँ पे चेंजेस यहाँ पे देखे जाएंगे, ये पता है हमको सबको। बट वो कैसे बे-, किस बेस पे हम बोल सकते हैं कि कैसे चेंजेस होंगे, तो मैं बता रही हूँ आपको, सुनो। पहली बात तो ये कि जो इंसान बहुत ज़्यादा लॉजिकल था वो इंसान इमोशनल होते हुए यहाँ पे नज़र आएगा, और जो इंसान बहुत ज़्यादा इमोशनल था वो लॉजिकल होते हुए यहाँ पे नज़र आएगा। उसी प्रकार से जिन्होंने अपने inner DM DF को बैलेंस कर लिया है उनका तो डेफिनेटली बैलेंस ही रहेगा। ऑफ कोर्स यहाँ पे उनका जो है energy इस तरह से होगा कि जो बातें अभी तक के जिनका inner DM DF balance था उनका ना जो चीज़ें जो चीज़ें उनको लॉजिकली कुछ चीज़ें नहीं समझी थी अब समझने लगेंगी, और जो इमोशनली चीज़ें नहीं समझ रही थी वो चीज़ें समझ में आने लगेंगी। तो डेफिनेटली आपके DM में तो लॉजिकल माइंड होता है तो वो इमोशनल होते हुए यहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं और यहाँ पे मुझे फील हो रहा है, डेफिनेटली ऐसा ही हो रहा है। और उनकी energy आप भी पिक कर रहे हो, यहाँ तक कि ऐसा भी हो रहा है कि आप उनकी energy भी पिक कर रहे हो। आपको बहुत खालीपन सा लगा होगा कल या परसों, ऐसा आपको फील हुआ होगा। तो आपको जिनको भी ऐसा खालीपन महसूस हुआ है ना, वो आपकी energy नहीं है, वो आपके DM की energy है, ये कंफर्म है, ठीक है। तो खालीपन जो महसूस हो रहा है वो आपके DM को आपको फील करते हुए हो रही है कि उन, वो आपको मिस कर रहे हैं क्योंकि वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं और वो energy देना नहीं चाहते हैं। गुस्सा भी है, नाराज़ भी है, वो हर्टिंग वाले मोमेंट्स को याद कर रहे थे जो हर्ट हुआ था उनके लाइफ में। बट आप यहाँ पे आपको करना क्या है, बस इतना ध्यान में रखो कि लव वाइब्रेशन सेंड करते रहना है आपका और आपको लव वाइब्रेशन में रहना है। आपको और क्या करना है लव वाइब्रेशन में बढ़ने के लिए? रेड तारा माँ मंत्रा जप कीजिए एंड ग्रीन तारा माँ का भी जप कीजिए। हायर कॉन्शियसनेस से भी कनेक्ट करके उनके पर्सनल, अगर आपने guided meditation काफ़ी लोगों ने मुझसे लिया है पर्सनली तो वो वाला कीजिए। एक्चुअली कल भी करना था, आज भी कर सकते हो, लगातार आप कुछ दिनों तक के कर सकते हो। इसका असर क्योंकि कंटिन्यू रहेगा एक महीने तक के, तो इसके बाद में भी रहेगा, ऐसा नहीं कि एक महीने तक, मतलब एक महीने तक के ज़्यादा असर रहेगा इसका। फिर हमारा सिक्स सिक्स का पोर्टल आएगा, है ना। तो आप लोगों को पता है कि ग्रहण भी गया, उसका भी इफ़ेक्ट अलग से था, लेकिन यहाँ पे उसका इफ़ेक्ट ज़्यादा नहीं था, लेकिन था ज़रूर, क्योंकि गैलेक्सी में चेंजेस हुए हैं तो इमोशंस भी चेंज होते हैं। न्यू मून भी गया, न्यू मून के इसमें भी बहुत सारे इमोशंस बाहर निकले। काफ़ी लोगों का ऐसा हुआ है और होने वाले भी हैं कि जो चीज़ें आपके सर पे, वो ये जो पोर्टल था, जो चीज़ें आपके अंदर कहीं ना कहीं दबी थी, हम सबके अंदर भी दबी हुएंगी, हमें लग रहा था कि हम चीज़ों को हील कर चुके हैं, लेकिन बट वो चीज़ें अभी सामने आई हैं और वो चीज़ों को हील करना है, किसी भी हालत में हील करना खुद को समझ में आ चुका है काफ़ी लोगों को। ये चीज़ों को मुझे हील करना ही पड़ेगा किसी भी हालत में, नहीं तो मैं, मेरे हाथ में जो चीज़ें आई है वो भी मैं खो सकती हूँ या खो सकता हूँ ऐसा। काफ़ी लोगों का जो बहुत अच्छा चल रहा था बिज़नेस, किसी किसी का बहुत लॉस वाला फ्रिक्वेंसी भी आया है किसी किसी के लिए। मतलब जैसे कि अच्छे, मतलब मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, जैसे कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छे से सब कुछ चल रहा होगा किसी किसी का, तो अभी फाइव फाइव पोर्टल के आने से पहले ही कुछ दिनों से इसका इफ़ेक्ट शुरू हो गया था कि मतलब हम किस प्रकार के कर्म कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है, हम क्या सोच रहे हैं क्या नहीं सोच रहे इस पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि सब कुछ थॉट है। थॉट हम अनजाने में ही बहुत सारे, ऐसा नहीं है कि इस जर्नी में जो है उन लोगों की बात कर रही हूँ, इस जर्नी में जो नहीं है वो लोग भी क्या करते हैं कि जाने अनजाने में आ, भी क्रिएट कर लेते हैं अपने माइंड में बहुत सारी चीज़ें, है ना। तो तब जब कर लेते हैं तो तब ये प्रॉब्लम होती है। और हाँ, मैंने जो इससे पहले का जो वीडियो अपलोड किया था उसमें energy तो बताई थी, लेकिन उसके अलावा बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई थी, उसको ना ज़रूर देखिए जिन्होंने मिस कर दिया है, क्योंकि उसमें मैंने DM के साथ में कैसे डील करना है इस पे बताया है। और कई बार ऐसा होता है कि छोटी मोटी चीज़ें हो जाती है, आखिर हम इंसान हैं तो छोटी मोटी नोक झोंक और ये सारी चीज़ें होती है कभी कभी तो कभी ना ऐसा नहीं सोचना कि मैं झुकूँ नहीं या फिर वो नहीं झुके, ईगो शट करना ही पड़ेगा यहाँ पे, हमारा भी और उनका भी। तो कई बार हमें थोड़ा सा सेल्फ रिस्पेक्ट में होना ज़रूरी होता है, उसी प्रकार से उनको भी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट इम्पॉर्टेंट होती है आपके पार्टनर को भी। तो ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अभी जो energy चल रही है वो इसी पे डिपेंड करेंगी कि आप ईगो ना दिखाकर आप उनको लव वाइब्रेशंस लव वाइब्रेशंस तो सेंड कर रहे हो सोल लेवल पे, बट थ्री डी में भी अगर आपका सॉर्ट आउट हो सकता है तो यू शुड डू दैट, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि आप उनके पीछे भाग रहे हो, ऐसा नहीं करना, बट अगर आप लोगों की बातचीत होती है और थोड़ा इश्यूज़ अगर क्रिएट हुए हैं एक दो दिन में, चार पाँच दिन पहले कुछ ऐसे इश्यूज़ क्रिएट हुए आपके बीच में कि जिसकी वजह से आप लोगों की उत, उतनी अच्छी बात नहीं हो पा रही है या फिर बात ही नहीं हो पा रही है, तो थोड़ा थोड़ा आपको हैंडल करना पड़ेगा, थोड़ा चीज़ों को ठीक करना पड़ेगा, आपको खुद से ठीक करना पड़ेगा कुछ चीज़ें थ्री डी में भी। लेकिन यदि फॉलो नहीं कर, मतलब इतना ज़्यादा किसी को परेशान भी नहीं करना चाहिए कि वो इंसान परेशान हो, इसका भी ध्यान रखना। तो ये चीज़ें हुई होंगी मैक्सिमम काफ़ी लोगों के बीच में इश्यूज़, मतलब इश्यूज़ सरफेस पे आई और ट्रिगर भी हुआ होगा। तो जो ट्रिगर चीज़ें हुई है वो ट्रिगर को हील करना, ये स, ये चीज़ों को मुझे हील करना, ये मुझे मिरर दिखाया गया है, ये चीज़ें मुझे हील करनी है, ये universe की तरफ से बताई जा रही है, ये मेरे कॉस्मिक पार्टनर के थ्रू बताई बताई जा रही है। इस चीज़ को समझ के उसको हील करो, उसको एनालाइज करो, उसको ठीक करने का सोचो। बट झगड़ा करके कोई चीज़ नहीं मिलेंगी तो आपको थोड़ा सा झुकना पड़ेगा। <laughs> थोड़ा सा मतलब झुकना मतलब ऐसा हो जाता है किसी किसी के लिए, अरे झुकना मतलब ऐसा लगता है कि कोई कोई सोल सिस्टर थोड़ा सा नहीं बाबा हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट पे आ गया। Self respect is a different and ego is a different, दोनों चीज़ों में डिफरेंस को समझना बहुत ज़रूरी है हमको, ठीक है। तो सेल्फ रिस्पेक्ट रहे बट ईगो ना रहे, इसका ध्यान रखो। अगर फिर भी नहीं, मैंने इससे पहले भी ईगो और सेल्फ रिस्पेक्ट में डिफरेंस तो बताया है, लेकिन अगर आपको नहीं समझ रहा है तो प्लीज़ मुझे पूछिए। और आप लोगों के और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मैं लिख कर रखती हूँ, लिख कर रखूँगी अगले वीडियो में, वो ज़रूर मैं नोट डाउन करके बताऊँगी। थोड़ा सा ध्यान में नहीं रहता, फिर बिज़ी शेड्यूल है थोड़ा मेरा बहुत ज़्यादा, तो इसलिए मैं वीडियोस भी डेली नहीं डाल पाती हूँ। लेकिन आपके रिक्वेस्ट आते रहते हैं, मैसेजेस आते रहते हैं, I am so sorry about that, but क्योंकि काफ़ी लोग आते हैं मेरे पास में कि मैम आपका जो चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा रेजोनेट करती है हमको और प्लीज़ बताइए, तो मैं उसके लिए मैं बता रही हूँ आप लोगों को चीज़ें प्लीज़ इंपॉर्टेंट, हर एक छोटी सी छोटी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है कि कई बार अपनी वैल्यू को खोना भी नहीं है, मैं ये भी बोलती हूँ, लेकिन वो सिचुएशंस और सर्कमटेंसेस पे डिपेंड करता है डियर। तो आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, लेकिन अगर वो मिसिंग जो energy जो आ रही है वो आपके वो हर्ट किए हुए बातों को याद कर कर आ रही हैं, तो वो चीज़ें रह जाती हैं। तो जो एंडिंग है आप लोगों की बातचीत का, जो एंडिंग है वो एंडिंग अच्छा हुआ था या बुरा हुआ था, इस पे डिपेंड करता है। तो जो अब आप लास्ट टाइम बात किए हो, कभी भी कभी भी आप लोग जब भी फ़ोन में बात करते हो या कॉल भी बात करते हो, तो एंडिंग जो होती है वो अच्छी वाली होनी चाहिए। वो अच्छी वाली होंगी तो अगली बार इंसान भी सोचेगा कि हाँ मुझे बात करनी चाहिए। लेकिन एंडिंग ही अच्छी नहीं हो रही आपकी। आप प्यार से एंडिंग करो कोई भी चीज़ से, ऐसे फटाफट, मतलब कुछ लोग अभी भी ना DF में भी बहुत सारे इशू अभी क्लियर नहीं हुआ ना, तो डीएम्स ना वो चीज़ों को पसंद नहीं करते हैं, तो इसीलिए वो भागते हैं किसी और की तरफ। फिर वो किसी और की तरफ भले ही भागते हैं, लेकिन उनमें भी आप ही को ढूंढते हैं और उनमें भी आप ही को ढूंढते हैं, और फिर उनको समझ में नहीं आता। फिर वो उनकी जो आपके डीएम्स मतलब मैस्कुलिन energy ऐसी होती है ना कि उनको कई बार समझ में नहीं आता है जब तक कि DF अपना हीलिंग खुद का करके अपने DM को भी हील करने में, मतलब ऐसा नहीं है कि DM को हील कर रहे हो, बट ऑटोमेटिकली हीलिंग हो जाती है, चेंजेस उनमें भी आने लगते हैं जब आप खुद पे काम करते हो, सेल्फ लव के साथ में लव वाइब्रेशंस को सेंड करते हुए, उनके लिए प्रेयर करते हुए, उनको क्लेम करते हुए, है ना। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी अभी क्या करना है आप लोगों को ध्यान में रखो, अभी बहुत अच्छे अच्छे अफर्मेशंस बोलने हैं। मैं अफर्मेशंस कुछ अफर्मेशन बताती हूँ, जैसे कि मेरे कॉस्मिक पार्टनर बेपनाह प्यार करते हैं मुझसे, उनके दिल में सिर्फ मैं, मेरी ही जगह है, मैं ही उनकी सच्ची लव हूँ, वो समझ चुके हैं। इस तरह के अफर्मेशंस आप बोलिए, डेफिनेटली बोलिए और देखना बहुत चेंजेस आएंगे। मैं अगला वीडियो मैं कल बनाऊंगी। God bless you all, love you all.